सीधालिये चलते हैं नीमाच चसियम डॉक्टर मोहनियादव क्या कुछ कह रहे हैं सुनवाते हैं कि के नाम पर स्थापेती है नए मेडिकल कॉलेज के लोकारपन के अउसर पर जोड़दार तालिबजाव पूरे मंच के लिए और सुभारम के लिए और एक बार आज धन्मंतरी जहनती है तो बोले है भगवान धन्मंतरी महराज की भादवा मया की हमारे लिए सोभागी की बात है मंच पर यसस्वी दोनों उपमुक्ष मंतरी सिर्मान जग्दिश देवडाजी सिर्मान राजय इन सुकलाजी हमारी यहां की प्रभारी मंतरी सिर्मति निर्मला भूरिया जी हमारे सांसा सुदिर गुप्ता जी मानने विधायक दिलिप सिंग परिहार जी ओम सकलेचा जी माधव मारू जी इस अउसर पर हमारी जिला पंचायत के अध्यक जी जिला अध्यक जी जनपत पंचायत सभी अऊज अपने नीमच के लिए नीमच के विकास के लिए चिकिट्सा सेवा के समूचे प्रदेश की सम्रद प्रंपरा को और सम्रद बनाने के लिए नीमच में तो पतानी परमात्मा की विशेश क्रपा थी यहां तो अपने वीच में से बिमारी के लिए नीमच भगवान का भी विशेश दिर्वात देता यह डाक्टर कम चाहिए भादवा मता का पानी से ही लोग अच्छे हो जाते यह आनंद कहीं आता तो नीमच में आता है लोगों को आश्र लगता है कई लोगों को जादू लगता है कई लोग समझते ही नहीं है कई लोग मजाग उनके हिसाब से हो सकता है लेकिन हमारे लिए स्रद्धा का केंद्र है भादवा माता का असिरवाद ये हमारे लिए कई कारणों से बहुत महत्वका है और भाजपा के लिए स्वर्गी विरेन कुमार सकलेचा जी का नेत्रत्व क्या होती है प्रसास्निक कुसलता क्या होता है नेता का चरित्र और क्या होती है दमदारी काम करने की ये इसकी लगुमिसाल कहीं मिली है पूरे प्रदेश के लिए निमाच और मनसोर पूरे प्रदेश के लिए और भाजपा के लिए पुरुवर्ति जन्संग के जमाने से सबसे मजबूत जिले में से एक नीमत जिला ये मैं आपको बधाई भी देता हूँ और उनके नाम पे जो घोशित किया है ये हमारा सोभाग भी है स्वर्गी विरेंद कुमार सकलेचा जी ने अपने सुनसट के समय उप मुख्यमंतरी के रूप में जो काम किया है और बाद में आपातकाल के अंदर संगर्स करते वे भी सरकार जब जनता पार्टी की बनी तो अपनी प्रसास ने कुशलता के साथ एक मुख्यमंतरी का कारेकाल कैसा होता है गेर कांग्रेशी मुख्यमंतरी के रूप में हमारे सभी मुख्यमंतरी ने एक से बढ़कर एक काम किया है कोई किसी से कम नहीं लेकिन विरेन कुमार जी सकलेचा जी ने भी इतनी लंबी लाइन खीची है कि वास्तों में उसको देखके आनद आता कि हमें लिए हमारे लिए वो सदेव आपने लिए प्रेड़ना के और आदर्स के एक अलग नेता के नातर से जाने जाते हैं आज के सवसर पर चुकि मुझे तुरंत निकलना बोलने के लिए तो बहुत कुछ बोलना था और नीमच में आके तो इसा लगता है कि माईक मिल जाए और नीमच वाले मिल जाए तो सब भूल जाओ और कुछ याद ही नहीं रेता इतना प्रेम लुटाते हैं हमारे अपने इस छेत्र के अंडर अपनी छमता से उर्जा से मुझे मालूम है नीमच के अंडर अभी ओधो के निवेस के लिए हम प्रदेश भर में अभियान चला रहे हैं लेकिन बहु फसली व्यवस्था के अधार पर भारस सरकार के माध्यम से नीमच में M.O.U. पतंजली योगसंस्तान रामदेव का नाम सुना होगा हमने उनको नीमच से जोड़ा है जो अपने ओसदी फसलों के लिए वो यहां काम करेंगे जोड़दार अभिनिंदन करो धन्वंतरी जैनती है ओसदी फसलों की मानि जगदी जी मानि राजें जी ये सबसे बड़ी मंडी है पूरे प्रदेश क अंदर धोली मुशली अस्वगन्दा एसिया की सबसे बड़ी मंडी और दिमाख वालों की भी कमीनी नीमच में एक से बढ़ करें क्या जिवरदार सारे तौले बंदके खोलने के अगर कहीं मोखा मिले तो नीमच में मिलता है और कहीं नहीं मिलता है हमाले लिए जो काम असंभ हो कोई करें न करें नीमच को दे दो नीमच नंबर वन पर करके देता यह मैं पत्का ग्यारंटी से ले सकता हूं इसलिए नीमच में जो हो जाए मुझे इस बात की भी प्रसनता है बहुत जल्दी मोका आएगा इसी चार से महिने के अंदर जब एस्या से लुप्त होने वाला चीता गांधी सागर में आकर के परेटन के नए अद्वार खोलेगा नए आनंद देगा और ये मेडिकल कॉलेज आने वाले समय में अपने होनहार विध्यारतियों के भरोसे से चिकिस्सा छेत्र में ना केवल प्रदेश ना केवल देश बलकि दुनिया में नाम कमाएंगे ये मैं शुबकामना देता हूं बदाई देता हूं कोई भी मेडिकल कालेज के विध्यारती वो अपने लिए नहीं होते हैं समूची मानवता के लिए हमने देवी देवताओं को नहीं देखा है लेकिन डाक्टर के रूप में भगवान को हम देखते हैं ये हमारी संस्कृती है ये सदेव सदे हमारे लिए पुजनी हैं आदर् भगवान भी उचा है और रावन के काल में भी दुस्मन देश की तरह लड़ रहे थे आपस में लेकिन भगवान राम के भाई पे जब वार हुआ तो सुसेन वेद्य ने चिकित्सा सेवा के बल्बूते पर मानवता के लिए दुस्मन के भी भाई का हिलाज करके अपनी चिक किसा विश्था का मान बढ़ाया सम्मान बढ़ाया यह हमारी पद्धती है यह हमारी संस्कृति है अज के शुचर पर एक नए मेडिकल कालेज की शुभकामना देता हूं बधाई देता हूं आनय वाले दीपावली पर जहलावाड रामपुरा होकर के नीमस से जहलावाड होकर खोरलेंड बनाने की मांग कही है और मैं भूल नहीं सकता हूँ रामपुरा से भी मेरा विशेश संबंद रहा है जगदिश देवडाजी के माध्यम से 40 साल से आवारे बीच में भले वो मलारगण के विधायक है लेकिन पूरे प्रदेश के नेता है और परिसत के समय से जगे जन जन से जुड़ेवे हैं इसलिए निश्यद रूप से इस फोरलेंड की मैं घोष्टना करता हूँ ये वोरलेंड के माध्यम से एक नया विकास का दर्वाजा खुलेगा पुना आप सबको आगामे के दिपावली परवकी बढ़ाई आप और एक बात आपको बता रहा हूँ हमारी सरकार बनने के बाद सभी त्योहार हमने सास की स्तर पर धूम दाम से मनाने की सुरुवात की है दसेरे में सस्त्र पूजन किया जोरदारा मिननन करो दसेरे के उस रावन तो जलेगा भगवान राम ने मारा लेकिन मारा काई से सस्त्र से और हमारी संस्क्रति के दुस्वन भी बहुत सारे दिख रहे हैं इसलिए हमको सबल बनना पड़ेगा शक्षम बनना पड़ेगा सस्त्र का महत्वा है उसको रेखांकित करना पड़ेगा इसलिए दसेरे पे हमने सस्त्र पुजन की परंपरा चालू की दिपावली का अनंद हमारा अलग मनता है लेकिन सच्च अर्थों में करसी प्रधान हमारा प्रदेश और देश है इसलिए गोवर्धन पूजा भी होना चाहिए धूम धाम से गोवर्धन पूजा भी सरकार के द्वारा की जाएगी बहुत बहुत धन्यवाद भारत माता की जाएग बहुत बहुत धन्यवाद मारेनिये मोखे मंतरी जी आपके आशीश के लिए आपके आशीर वचनों के लिए और अब हम सीधे दिली चुड़ने जा रहे हैं